नमस्कार, माई एक्सपीरियंस सीरीज के टेंथ एपिसोड में आपका स्वागत है। अक्सर लोग पूछते हैं कि आपने ये वेब सीरीज, ये फिल्म, ये शॉर्ट फिल्म किस कैमरे से शूट किया, ये म्यूजिक वीडियो किस कैमरे से शूट किया। हीरो हीरोइन के बाद अगर कुछ पूछा जाता है तो कौन सा कैमरा यूज़ हुआ, ये पूछा जाता है। और लोग सोचते हैं अगर बड़े कैमरे से, सिनेमा कैमरे से शूट हुआ है तो बहुत बड़ी चीज़ बनी होगी, और अगर छोटे किसी सेमी प्रोफेशनल कैमरे से शूट हुआ है तो अच्छा ठीक है हुआ होगा, इसका बजट कम होगा, ऐसा ही सोचते हैं। जबकि ऐसा नहीं है। केवल कैमरे से बजट का कोई मतलब नहीं है कि बड़ा कैमरा होने पर ही बजट ज़्यादा हो जाएगा और छोटे कैमरे से बजट कम हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि कैमरे के अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बजट को प्रभावित करती है। लेकिन बजट से भी कुछ नहीं होता है, आपका काम कैसा है ये मायने रखता है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। काफ़ी साल पहले की बात है, टी सीरीज़ के लिए मैं म्यूज़िक वीडियो बनाया करता था। उस समय टी सीरीज़ में क्या होता था, हम नोएडा की बात कर रहे हैं, फिल्म सिटी जो नोएडा में है, टी सीरीज़ के दो दो ऑफिस और स्टूडियोज़ थे वहाँ पर, अभी भी हैं। और वहाँ पर जो लक्ष्मी स्टूडियो है या जो सामने का जिसमें बहुत बड़ा एक शंकर जी का मूर्ति बना हुआ है, वहाँ पर अक्सर बड़े-बड़े हॉल होते थे, फ्लोर होते थे, वहाँ पर सेट लगा करके shooting हुआ करती थी। बहुत बड़ा सेटअप होता था। और उस समय हमको याद है सोनी 450 कैमरा जो बड़े कैमरे होते थे, उस कैमरे के मल्टी कैम सेटअप पर shooting हुआ करता था। बड़ा सा सेट लगता था, ढेर सारे लाइट, ढेर सारे लोग खड़े होते थे और एक एक सिंगर को बुलाया जाता था, एक साथ छः गाना, आठ गाना या चार गाना उनका शूट होता था। सेम सेट पर सेट पे थोड़ा बहुत तब्दीली करके होता था और काफ़ी ज़्यादा लैविश तरीके से shooting की जाती थी। और वहीं पर मैं shooting करता था बनारस में, और वहाँ पर जो प्राकृतिक दृश्य है और छोटा camera P D one seventy camera था उस समय, जो उनका 450 कैमरे से काफ़ी सस्ता था, और उस कैमरे से हम शूट किया करते थे। और जो लोग दर्शक होते थे, जो सीडी डीवीडी उस समय रिलीज़ हुआ करता था, तो जो सीडी और डीवीडी रिलीज़ होता था, जैसे ही लोग समझते थे कि हाँ बड़ा सेट लगा करके हुआ है, उस सीडी डीवीडी को उतना डिमांड नहीं होता था जितना हम लोग जो रियल लोकेशन पर shooting करते थे पीडी 170 से उसका हुआ करता था। इसलिए जो भी बड़े सिंगर उस समय होते थे, पंजाबी सिंगर्स भी थे, भोजपुरी के थे या और भी रीजनल लैंग्वेज के थे, कुछ हिंदी गाने के जो भजन के थे, वो लोग भी हमारे पास आते थे और उतना दूर ट्रैवल करके आ, आ करके हम लोगों से shooting करवाते थे। लेकिन हम लोग कंटेंट ज़बरदस्त देते थे, बैकग्राउंड पर ध्यान रखते थे, shooting करने का तरीके पर ध्यान रखते थे, तो लोगों को यानी दर्शकों को उसमें वैरायटी मिलती थी, एक जैसा नहीं। उसमें क्या होता था, कैमरा तो बहुत ज़बरदस्त है, लाइटिंग ज़बरदस्त है, लोग बहुत कलरफुल कपड़े पहने रहते थे टी सीरीज में, लेकिन सारे गाने एक जैसे लगते थे। बहुत अच्छा होते हुए भी लोगों को पसंद नहीं आता था। तब मैंने सोचा कि नहीं, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत महंगे कैमरे हो, बहुत अच्छी लाइटिंग हो, बहुत अच्छा कुछ नहीं।
आपके पास जो चीज़ है उस चीज़ का अगर बढ़िया से यूज़ किया ना, उसको ज़्यादा लोग देखेंगे। आप देख लीजिएगा, आप महंगा से महंगा सेटअप करके देखिए, अगर उसमें कंटेंट में दम नहीं रहा या आप केवल महंगा कैमरे को ही लेकर चल गए लेकिन बाकी सेटअप पर आपने ध्यान नहीं दिया, तो आप देखेंगे कि जिन्होंने छोटे कैमरे पर, हो सकता है मोबाइल पर, स्मार्टफोन, बढ़िया स्मार्टफोन पर शूट करके दिया, उसके वीडियोस को ज़्यादा व्यू मिलेंगे, ज़्यादा लोग देखेंगे। तो माइंड से निकाल लीजिए और ये पूछना बंद कर दीजिए कि कौन से कैमरे से shooting हुई है, क्योंकि अब मैं आपको बता दूं, आप कैमरा चाहे रेड ले लीजिए, एरी ले लीजिए, ठीक है, तीस हज़ार पर डे का कैमरा है और दूसरा कैमरा पाँच से दस हज़ार का है, बीस हज़ार का ही डिफरेंस हुआ, लेकिन बाकी चीज़ तो करना ही पड़ेगा। बाकी चीज़ अगर नहीं करेंगे, अगर लोकेशन पर खर्च नहीं करेंगे, मेकअप पर खर्च नहीं करेंगे, गेटअप पर खर्च नहीं करेंगे, आप सेट डिज़ाइनिंग पर खर्च नहीं करेंगे, जो है कोई भी कैमरा ले लीजिए एक ही जैसा लगभग दिखेगा। हाँ, जो सिनेमा कैमरा है उसकी क्वालिटी थोड़ी अच्छी आएगी लग, लेकिन जब दोनों चीज़ों को आमने सामने अगल बगल रख कर देखा जाएगा तो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपके पास जो भी चीज़ मौजूद है उससे आप बेहतर काम करिए और आप देखेंगे आप उनसे आगे निकल जाएंगे जो बहुत महंगे महंगे कैमरे लेकर के शूट कर रहे हैं, लेकिन उनका प्लानिंग नहीं है। हाँ, प्लानिंग के साथ कर रहे हैं तो भाई कोई भी अगर अच्छा कैमरा है तो डेफिनेटली आपसे अच्छा होगा, लेकिन उनका अगर प्लानिंग उतना उस तरह का नहीं है तो आप अगर प्लान्ड वे में कुछ कर रहे हैं, सोच के कर रहे हैं, कुछ क्रिएटिव कर रहे हैं, तो आपकी चीज़ें ज़्यादा पसंद की जाएंगी। नमस्कार।
If your dream is to become a part of Glamour World by becoming a professional filmmaker, join the IFTA online filmmaking course today.